स्वागत है आपका एक बार फिर स्वादा आपका बे और सवाल-जबाब का सलसिला आप शुरू करते हैं हमारे साथ सुरेंदर कुमार सिंग जुड़ रहे हैं मतुरा से सुरेंदर जी बताइए नमस्कार बॉलिए क्याए आपका सवाद कब लिये थे आपने ये ये कल लिये हैं तो फिलहाल नुक्सान हो रहा है आपने कल ही लिया तो क्या ट्रेडर है फटाफट निकलने की जल्दी में को जल्दी भी नहीं है मेरे पास दो से तीन मेने का टाइम आप रख सकते हैं राकेश जाहर है बहुत लंबा इनका नजरिया नहीं है तो फिलहाल यूनिटेक का इन्होंने शायर यह सोच के लिया है कि बहुत गिर गया आप खरीड लेना चाहिए क्या यह डिसिजन सही है क्या कर रहा है इन फैक्ट मेरा ऐसा मानना है कि यूनिटेक हो सकते आने वले समय में पहला वो यह स्टॉक हो जो सं 2009 के लोस को तोड़े अगर आप देखें नीचे के स्थरों पर इसका ऑल टेम जो 2009 में लो लगा था वो लगबाग 22 रुपे के आसपस का है और स्टॉक थोड़ा आना चाहिए यूनिटेक में अगर किसी कोई शॉट्टू मीडियम दम के लिए पोजिशन होनी चाहिए तो वह शॉट्ट साइड में जाहिए लॉग के लिए श्टॉक को बिल्कु लवयाट करना चाहिए और तो यहां पर यूनिटेक से सीधरा सीधा निकलने की सला आपको विजे चोपरा हमारे साथ बन चुके हैं सौधा आपका में विजे आपसे जाना चाहूंगी पैंटलोन ने काफी अच्छा सत्र दिखाया था कल भी काफी जादा रना दिखाया था इस टॉक में क्या करना चाहिए इस लेवल पर लगता है इने निकल जाना चाहिए अब बने रिटेल अजा कंपनी को देखें तो हर साल इनका दो से ड्राइए मिलियन स्क्राइट का एरिया है यह रिटेल में बहा रहा रहे हैं तो इनकी ग्रोथ काफी कंसिस्टेंट रही है टोटल से इनके बाद करीब 22-30 मिलियन स्क्राइट का है और आवरेज ग्रोथ रेट इनकी मीडियों तो लॉंग तरम प्रस्पेक्टिव से बने रहना चाहिए और एक पोटेंशल मल्टी बैगर है मगर शॉर्ट तरम में थोड़ा पेन देखने को मिल सकता है क्योंकि रेंटल्स बहुत हाई हैं और जब तक यह रिटेल एवडियाई पर क्लारिटी नहीं आती मुझ जहां से जहां भी भी आपको रणफ मिलता है 210 के लगवजा बहार आ सकते हैं बने रहने की राय यहाँ पर पैंटलून में और हम आपको बताएं मौगन स्टैनली ने आज यहाँ पर 421 रुपए के टागिट के साथ एक रिपोर्ट भी जारी की है क्योंकि उन्हें लगता है कि FTI पर जल्दी अनुमती मिल जाएगी और उसके बाद शायद पैंटलून निराश किया जब पूरी तेयारी के बाद अचानक से इसको बैक बरनर पे डाल दिया गया था तो वो रिस्क जरूर है अगला सवाल विवेक जैन का इन दोर से विवेक जी पूछें पूछिए पूछिए आजी साब बताएं यह मेरे पास में एसकुमार के 56 रुपे के नुकसान हो रहा है, Mr. Chopra, आप क्या राय देंगे, इनको आधा हो चुका है, इनका पैसा तो ऐसको मार्स में और खास तौर पे पिछले दो एक सेशन में बहुत जोर से गिरावट आई है इनके वरावस क्या देखे हैं, तो कंपनी बहुत अच्छी है, इसके पैंतालेस के करीब गलोबिली वेल-स्टाबलेस्ट ब्रैंड्स हैं और काफी एक्सपंशन के लिए इनके इनके एग्रेसिफ टाकेट्स हैं, एक्सो साथ करीब आउटलेट से खोलना चाहते हैं इनके शेयर स्ट्राजिक बिसनश ऑनिर्ट हैं, साथ को तो ये ख्रॉकषल ऐल के माकेट्स ने थोड़ी सी भी तेजी देखने को मिलती हैं, तो इसटाक में हमें तेजी देखने को मिलेगी तो structurally company में कोई तॉलम नहीं है मज़र जिस प्रकार से stock पर pressure रहा है वो overall market sentiment की वज़े से भी है तो मेरे यह सला रहेगी कि अगर आप average कर सकते हैं और इसको कम से कम 12-18 महीनों की अवदी तक अगर आप इसको रख सकते हैं तो निश्चित रूप से आपके भाव और उससे उपर भी आपको देखने को बिलेगा तो एक से देज साल कर नज़रे रखकर आप एसको मास में बने रह सकते हैं आगे बढ़ते हैं हाईदराबाद से जितेश जैन हमार साथ फोन लाइन पर है मौनिंग जितेश पूछे क्या सवाल है आपका जितेश बताईए कौन से शीर में पैसा लगाया है कितने श्चेह लिया है 625 शेर है 350 की ऐबरेज ते 625 शेर है सारे 300 की ऐबरेज पर लिए है 320 का चाहता हूँ मैं ये अगर आप स्टॉक्चर देखें तो स्टॉक्चर एक्स्ट्री वीक है अगर आप देखें तो 310 रुपे के नीचे स्टॉक्च नीचे की तरफ चल रहा है उपर की तरफ देखें तो 310 रुपे स्टॉक्च के लिए की इमेजेट रिजिस्टन्स है कोई भी पुल बैक आए तो स्टॉक के अंदर शॉर्ट पोजिशन्स ली जा सकती है इनको लॉस जुरूर हो रहा है मेरा ऐसा मानना है इनको इन स्टॉक करके स्टॉक से बाहर आना चाहिए इनको पुल बैक की वेट नहीं करने चाहिए जिस तरीके से स्टॉक का पैटन है स्टॉक्चर है मेरा ऐसा मानना है कि शौट टम के अंदर स्टॉक जो है 255 रुपे के आसपा सेटल होगा उन लेवल्स पर दुबारा से स्टॉक को ये बाहि करें इन सरों पर बेचे हैं तो इन से जिससे अपनी थोड़ी सी परचेस प्राइस जो है उसको कम कर पाएंगे और राइट तो भी एच विल में से निकल जाने की सला आपको यहां पर राकेश दे रहे हैं इसके साथ सौधा आपका मिलेंगे छोटा सा ब्रेक और ब्रेक के बाद जारी रहेगा सवाल जवाब का सलसला बने रहे है हमारे साथ परेश परपलिया है अमरेली से हमारे साथ जिन्होंने सवाल पूछा है HCL Info पर परेश बताईए क्या है आपका सवाल शेयर ले रखा है या लेना चाहते हैं मैंने ले रखा है अब भी HCL Info के 200 शेयर पड़े है मेरे पास अधर रेट ओफ 62 और दूसरा है मदरसन सूमी उसके 80 शेयर मेरे पास पड़े है अधर रेट ओफ 174 HCL Info की अगर पहले बात करें हापे आपको नुकसान हो रहा है करीबन साढ़े दस रुपए के आसपास का HCL Info से इसमें काफी हमने वीटनेस देखी है और in fact अब तो ये एक dividend yield stock के तोर पर भी सामने आ रहा है लेकिन क्या इन लेवल्स पे loss को बरकरार रखते हुए राकेश आप कहेंगे कि ये बने रहें थोड़ा इंतजार करें recovery हो पाएगी या फिर loss book कर ले नहीं परदीप मेरे ऐसा मानना है कि HCL Info का अगर आप structure देखें तो structure बहुत ही खराब है stock का continuous दोजान lower tops lower bottoms का है मेरे ऐसा मानना है कि इनको थोड़ा सा loss हो रहा है इनको loss book करके इस तरहों पर बाहर आना चाहिए जिस स्टॉक का structure है और जिस स्टॉक का down side momentum है मुझे आश्यरे नहीं होगा अगर यह stock अगले 10-15 दिन के अंदर momentum के साथ नीचे 35 रुपे के आसपा straight कर रहा हो तो इस तरहों में इनको loss book कर लेना चाहिए 35 रुपे के आसपास यह सो सकते हैं दुबारा से stock में re-entry करने की Alright, HCL Info System में यह सला है राकेश की मुझे, Madhasan Sumi में क्या करना चाहिए? क्या सला देंगे आप इने? इने फिलाल 25 रुपे प्रतिश रुपे का लॉस हो रहा है Madhasan Sumi as a company, one of the best place company है One of the largest automobile module component suppliers है यह लोगो, इनका काफी global presence है, Australia में, Europe में और America में इनकी presence है, domestically भी इनकी presence है बहुत अच्छी है और जो उनके domestic revenues हैं, वो करीब 18, उनने स्टिशत YOY के हिसाब से भढ़ रहे है अगर अभी जिस प्रकार से overall slowdown हुआ है, उसका असर देखने को मिल रहा है Madhasan Sumi के stock में भी, मगर मुझे लगता है, जैसे ही बजार सुद रहेंगे तो इस stock में हमें अच्छी movement देखने को मिल रहे हैं, क्योंकि फंडमेंटली बहुत strong company है, cash rich company है और कुछ ज्यादा debt नहीं है इसकी books पर, तो मुझे लगता है कि इसमें एक medium to long term perspective से बने रहे हैं और निशित रूप से आपके भाव आपको वापस मिलेंगे All right, fundamentally अच्छी है, cash rich company, इसलिए बने रहने की सला आपको Mother Sun Sumi में वुझे दे रहे हैं आगे बढ़ते हैं दिली से Vivek Singh हमारे साथ फोन लाइन पर है, नमशकार Vivek, पूछे क्या सवाल है आपका? नमशकार मादम, मेरे पास Starlight India है, 127 सुते के बहाव पे और मैंने इसके 100 शेर ले रखे हैं और मेरे पास Educom solutions है, 270 के बहाव पे उसके बी 100 शेर हैं राकेश, Metal Pack काफी weak दिखा है पिछले कुछ दिनों से, Starlight में इने फिलाल 20 रुपे प्रती शेर का लॉस हो रहा है, क्या सला देंगे आप शौट टर्म परस्पेक्टिव हैं इनका? पिछले, Starlight का अगर आप structure देखें तो structure एकदम खराब है, stock का continuous हो जहान lower tops, lower bottoms का है, stock अपनी सारी short term, medium term, averages के नीचे ट्रेट कर रहा है, मेरे ऐसा मानना है कि इनको 20 रुपे का loss इन तरुपे book करना चाहिए, उपर की तरफ देखें तो 120, 122 एक major resistance है, और short term में मुझे ऐसा लगता नहीं है, कि stock इन तरों के ऊपर trade करेगा, नीचे में अगर आप देखें तो stock का आने वाले समय में एक downside momentum बड़ा तेजी से आएगा, और हो सकता है, आने वाले समय में pullback भी तेजी से ना है, और stock 90 रुपे के नीचे तक जाने का potential रखता है, तो मेरे ऐसा मानना है कि यहां पर loss book करके इन और अपनी position से बाहर आना चाहिए, अगर इनका नाजरिया है, इमिजेट short term है तो, निकल ले कि राइस टोलाइट में आ रही है, लेकिन विजए, एडुकॉम के बारे में आप क्या call देंगे, हमारे दर्शक और खरीदना भी चाहते हैं, क्या यह सही decision ह होगा, फिलहाल तो इने करीब 85 रुपए का लॉस हो रहा है एक शेयर पे, नो डाउट जिस प्रकार का negative sentiment डवलप हुआ है, इस stock में, there was a time when the stock was a darling of the market, और जिस प्रकार का इसमे रन अप दिखाया था, मगर काफी समय से हम देख रहे हैं कि यह एक लाइगाड है, मगर अगर आप education space को देखे हैं, और जिस प्रकार से एड़ुकॉम ग्रोथ कर रहा है, कभी उसके अपास करीब 60 एक operational schools हैं, बढ़कर गरीब 86-90 लेके जाना चाहते हैं, अगर एक से दो सालों में, और जो company का plan है, वो नए K-12 school करके, नए concept schools लेके आ रहे हैं, तो काफी अच्छे aggressive plans है मगर फिलहाल जिस प्रकार के pressure है stock पे और investor जैसे कह रहे हैं, उनका short term view है, मेरे असाथ से stock में pressure रहेगा, अगर आप लेना चाहते हैं, तो मेरे असाथ से ये stock आपको 170-75 के level से भी देखने को बल सकता है, अगर wait कर सकते हैं, तो आप wait करिए, मगर एक लंबी अबनी के लिए अहमदाबाद से इन्होंने सवाल पूछा है, जैकेशन बताईए, क्या है आपका सवाल? Hello, Sir, I am having 1675 shares of buy debt at the rate of 26 rupees each, and I am a long term investor, and I want to need the advice कि मझे क्या प्रना चलिए हैं? Okay, 26 rupees की cost है आपकी, तो फिलहाल आप नुकसान में हैं, लंबी अब्धी का नजरिया लेकिन ये रखते हैं, Mr. Chopra, क्या आप कहेंगे कि अच्छा decision है, बने रहें, फिलहाल loss हो रहा है, पांच रुपए का तो फिकर ना करें? Okay, आपके बाद समझनी होगी कि airline business में globally कुछ बहुत ज्यादा लोग नहीं हैं जिन्होंने पैसा बनाया, तो profitability attain करना airline business में बहुत बड़ा challenge है, और जिस प्रकार से जो crude की बड़ोतरी की वज़े से ATS के उपर pressures हैं, और जिस प्रकार से airport taxes बढ़ रहे हैं, recently हम ने देखा GMR करने cash and carry board में डाला King Fisher Airlines को, तो काफी समय से हम लेख रहे हैं, पूरी की पूरा airline business की काफी financial stress में, अगर हम spice jet की बात करें तो इनका low cost model है, जिसके अंगर मुझे लगता है कि काफी अभी stress है और यह stress को समय तक और रहेगा, तो बहतर होगा कि अगर आप stock को exit कर पाएं इस समय पर और कहीं आपको लीचे के सरों पे अगर entry करने का मौका मलता है, तो वहां करें कि मुझे लगता है कि कुछ समय तक अभी पूरी की पूरे airline space पे बहुत stress रहने वाला है, तबाव बना रहेगा spice jet में फिलहाल निकलने की राय पन रही है, विजय चोपड़ा की और से, और दोने सलाकार राके, शबोजी हमार सब बने रहेंगे, जारी है का सवाल जबाब कर से सकते है, वर्थम पाक आप देख रहे है, सौदा आपका, और मयांग का अगरबाल हमारे साथ जुगए फोन लाइन पर, मौनिंग मयांग, कहां पर निवेश किया है आपने? जायता है, पैसा लगाना चाहते हैं, रिलाइंस इंडस्ट्री में निवेश किना चाहते हैं, काफी पिटाई हो शकी है, चुपरा साब, रिलाइंस ट्रीHHH की इश कारेंट लेविल्स पर आप सलाह देंगे कि रिलाइंस पर पैसा लगाएं या भी रुकें? हाला कि Reliance में जिस प्रकार से इस quarter के results आए थे और जिस प्रकार से इनोंने करीब 16% की net profit की growth दिखाई थी और जिस प्रकार से company by December quarter कह रहे हैं कि they are going to be debt free तो ये सारी काफी सकरात्मक बाते हैं Reliance के लिए मगर फिर भी जिस प्रकार से जो selling देखने को मिली है या जो loss of confidence देखने को मिला है counter में due to the global turmoil and the problems in the market मेरे साथ से ये थोड़ा सा वेट करने के समय है साड़े साथ सो के सर भी हो सकता देखने को मिली है तो वो एक अच्छा level होगा जहां पर entry की जाए सकती है क्योंकि कंपनी काफी cash generate कर रही है गरीब 18,000 क्रोड का cash generate हो रहा है FY12 के first quarter, first half में तो मुझे लगता है कि काफी comfortable situation में होगी Reliance क्योंकि debt नहीं होगा और आज की date में जो cost of debt है वो एक बहुत major factor है pulling down के लिए जो pull down कर रहा है बहुत सारी balance sheets को तो Reliance में as a company, as a balance sheet में बहुत comfortable हूँ मगर थोड़ा सा रुक के इस stock में इंटर करें फिलहाल बाजार की गिरावट का वजन भी Reliance पे पढ़ रहा है चुकि ये एक heavy weight है देखना होगा और रुकसान हो सकता है तो निशलेस तरों पे खरिदारी की राए अगला सवाल सूजलान एनरजी पे आ रहा है सुमन कुमार है हमारे साथ भागलपूर से सुमन जी लिया हुआ है आपने या आप लेना चाहते हैं 27 रुकसान हो चुका है और अब तो उमने देखा कि management नहीं यहाँ पर हिस्तिदारी बेची है करीबन 2% के आसपास 27 रुपए के वहाँ पे तो उसके बाद अब यह 24 के भी नीचे फिसलता हुआ नजर आ रहा है चुपरा साब क्या राए देंगे आप सुसलान पे इनको 17 रुपए का नुकसान हो रहा है अबी भी मेरे हसाब से कंपनी में काफी स्ट्रक्चरल डामेज हो चुका है जो डेट है कंपनी का जैसे मैंने रिलाइंस के बाद रहे हैं बोला कि डेट एक ऐसी चीज है तो काफी वीक बैलन शीट है फिलहाल सुसलान की और कल मैनेजमेंट ने भी अपनी हिस्सेदारी आफलोड करी है मेरे साथ से इसमें फॉर्दर वीक्निस देखने को मिलेगी तो बेटर होगा कि आपको जो मिलता है अभी आपको ले लेना चाहिए और अगर आप एनरजी में ही रहना चाहते हैं तो एनरजी कंपनी इसमें फोड़ा समय लगता है प्रॉफिट वापर साने में अगर सूजलान इस समय मेरे साथ से एक स्लिपरी काउंटर है तो इससे जितना जल्दी हो सजे भार है तो सूजलान में से बहार निकलने की सला ही आपको पुझे चोपराजी दे रहे है दिली से धनराज बंसल हमारे साथ है मौनिंग धनराज कहाँ पर निवेश किया है आपने मौनिंग मैंने एवरो नेटिकिस में इन्वेश्ट किया है 713 मेरे पास 390 के आपको के बहाओ के और आपी इस स्वीट में इसमें काफी डाउन आ रहा है तो क्या करना चाहिए क्विट करना चाहिए या फिर होल्ड करना चाहिए कितना रुक सकते हैं आप इस शेय में शेय महिने तक और पीछे कुछ प्राइम पहले इसमें महारा तकि ओपन ओफर आएगा 500 काइस के बहाओ में वो भी नहीं हुआ है उसके बारे में भी कुछ बताएम इसमेच आज जो खबर आई है उसके मताबिक पी प्लेयर्स के नाम आ रहे हैं वरॉन में निवेश के लिए कारलायल और न्यू यॉर्क लाइफ ये दो नाम सामने आए हैं तक का इन्वेस्मेंट हो सकता है ऐसी खबरें आई हैं लेकिन इसी वज़े से उपर खुला था पर टिका नहीं है इसमें गिरावत आ रहे है इतनी इस पॉजिटिव डिवलप्मेंट के बाद भी चोपना साब क्या वज़े है इसकी क्या बाजार को लगता नहीं कि ये डील्स हो पाएंगे लिए इस समय पूरे प्रावट इकुटी स्पेस की अगर आप बात करें तो you have to see things with a pinch of salt मुझे लगता कि पिछले तीन से चार सालों में जो भी प्रावट इकुटी इंवेस्मेंट्स हुई है वो बहुत सारे बहुत पैसा बनाके निकले हैं एवरॉन में काफी खराब खबर भी थी पीछे मैनेजमेंट को लेके और मिस रिपोर्टिंग को लेके मुझे लगता है कि हलाकि इनका बिजनस मौटल बहुत स्ट्रॉंग है एजुकेशन सेक्टर एक संडराइज सेक्टर है हमारे देश का और काफी ग्रोथ है आने वाले सालों में मगर फिर भी कॉपरेट गोवरनन्स किस प्रकार की है और किस प्रकार से वो पैसा रेज कर पाते हैं अपने डेट रेजूस कर पाते हैं ये एक सोचने वाली बात है बहुत सारी प्राविट एकोई डिल्स कहीं ने कहीं आकरमा आकर रुख जाती है नो डाउट काफी लोगों ने इंटरेस्ट दिखाया है मेरे इसाब से मार्केट इस बेस्ट इंडिकेटर अगर मार्केट इसको थम्स डाउन दे रहा है आज में करीब 24 पच्छी सुपह नीचे ट्रेट कर रहा है तो मेरे इसाब से फिलहाल इस काउंटर में या तो आप लंबे समय तक बने रह सकते हैं तो बने रहें या फिलहाल इकटर कर के लोगर लेवल से भी आप एंटर कर सकते हैं लोगर लेवल से अगर बंती है राकेश तो क्या लेवलब्स आप देख रहे हैं TECNC टेक्निक लिए देखेंगे प्रदीप तो इसका structure बहुत खराब है stock का continuous रोजान, lower tops, lower bottoms का रहा है stock में उपर की तरफ देखें तो 315-320 एक major resistance है और charts देखें असा लगता नहीं है कि short to medium term में stock 315-320 रुपे के उपर जाएगा नीचे की तरफ देखें तो जिससरे का momentum है मुझे आशेरे नहीं होगा stock short term में 255 रुपे जो की stock का immediate support है यहाँ पर आके settle होता है और राइट तो इहाँ पर 315-320 के उपर stock का जाना मुश्किल होगा यह सलाह है राकेश की इसी के साथ लेंगे एक छोटा सा break और break के बाद भी दोनों सलाकार बने रहेंगे सवाल जवाब को से सिला रखेंगे जाने स्वाटर थे आपका एक बार फिर आप देख रहे हैं सौदा आपका अगला सवाल रमेश पूछ रहे हैं हमारे साथ बेल गाम से रमेश बताएए क्या है आपका सवाल सर मैं ज्व नेर जी भाई कर रहा हूँ 120 पे भाई कर रहा हूँ अब भी तो 43, 50 पे भाई कर रहा हूँ अब भी तो 43, 50 पे भाई कर रहा हूँ अब भी बच और यवरेश 29 हो जाएगा मेरा इतना अब यज क्या ओल्ड करना है क्या लांक टाम के रजदेना है क्या थोड़ा उपर आपका बेजीने कर रहे हैं 500 शेर्स आपने जमा कर लिए खरीते खरीते लेकिन अब भी आपकी कॉस्ट है 79, 36 रुपे का नुकसान हो रहा है कुछ जादा ही अवरेजिंग आपने लगता है कई बार की है फिर भी आप नुकसान के स्थिटी में है JSW Energy में जो खबर आ रही है कि उनको rate बढ़ाने की जो मांग थी वो electricity regulator ने महराश्रा में उससे इनकार कर दिया है तो उसका जटका आज के दिन लगा है आप देख सकते हैं स्टॉक करीबन 7% नीचे फिरहाल trade करता हुआ राकेश JSW में क्या कॉल देंगे आप इनको कई बार averaging कर चुके है ठीकि परतीब जी अगर आप JSW का structure देखें तो structure extremely weak है स्टॉक का continuous जान lower tops lower bottoms का है जब इस स्टॉक का IPO आया था जब listing हुई थी उस समय भी बहुत से बड़े अच्छे लोगं का मानना था fundamental पर की stock को बिल्कुल नी खरीदना चाहिए लेकिन उस समय stock थोड़ा उपर गया था उसके बाद से हम देखें तो continuously stock नए lows लगा रहा है मेरा ऐसा मानना है कि इनको बिल्कुल averaging नहीं करने चाहिए stock के अंदर उपर की तरफ देखें तो 50 रुपी stock के लिए कब एक major resistance बन चुका है और ऐसा लगता नहीं है कि अगले 6-7 मिने में stock इंस तरों के उपर जा पाएगा अगर कोई भी rally आए तो थोड़ा दम रखें और loss book करके stock से बाहर आएं और किसी अच्छे stock में निवेश करें All right GSW Energy विसे निकलने की सला आपको दे रहे हैं यहां पर राकेश आगे बढ़ते हैं सूरत से हमारे साथ phone line पर आए Umesh Patel Morning Umesh कहां पर निवेश किया है आपने Hello Good morning Hello कहां निवेश किया है Umesh Reliance Infra All right Reliance Infra के 20 शेर लिये हैं 1250 के बाव पर काफी नुकसान फिलाल जेल रहे हैं यहां पर यह मुझे आज अच्छी ख़बर आई है कि अपना ECB जो हैनों ने रीपे कर दे Reliance Infra ने उसके बावजूर भी शेर की पिटाई हो रही है करीब धाई पिसेंट नीचे है क्या कहेंगे अप Reliance Infra में ने 800 रुपे से उपर का फिलहाल प्रतीशार लॉस हो रहा है फिलहाल में ही कहूंगा कि जिस तरह से Reliance Infra में गिरावट देखने को मिली है नो डाउट स्टॉक में बहुत ज़ादा वीक्निस है कंपनी में वीक्निस है मगर अगर यह इस लेवल्स पे एवरेज कर सकते हैं क्योंकि 365 के करीब का 52 वीक लो रहा है तो कहीं 400 या 390 करीब अगर इनको बाव देखने को मिलता है बजार के गिरावत में तो महाँ पर एवरेज करें और रैली में बाहर निकले क्योंकि मुझे नहीं लगता फिल्हाल कि उस समय तक 1200 का पाव देखने को मिलेगा तो बेटर होगा कि एवरेज करके रैली में बाहर आए और वे 390 या 400 के आसपास एवरेज कर सकते हैं इतना अगर आपको कोई भी रैली दिखती है तो उसमें सेल करने की रनीती आपको अपनानी जाहिए और अब वक्त आगे अवेदा लेने का अपने दोनों सलाकारों से राकेश जाने से पहले कोई डिस्क्लोशर आपकी और से अब नजर डालते हैं स्टॉक 2020 के अब तक के रिटर्न्स पर तक क्रूंग। वाँ वाँ